विल्कम बैक माई चैनल देखिए आज हम इस लटकन का वीडियो बनाएंगे मैंने ये कानाजी के लिए मटकी बनाई है इस मटकी में मैंने ये लटकन लगाए है आप कहीं पे भी यूज कर सकते हो पहले हमें मैजिक रिंग बनानी है फिर यहाँ पर हमें तियन चैनल लेनी है एक चैनल हुई एदो तीन अब हमें इस मैजिक रिंग के अंदर टोटल पंदरा डबल क्रोज से बना लेने है तीन चैन को भी हमें काउंट कर लेना है पंदरा डबल क्रोज से हो गए है उच्छो एक मैजिक रिंग वैला थागा है इसे हमें अच्छे से खेच लेना है पिर जहां पर हमने तीन चैन ली है उस तीन चैन के अंदर हमें जोइंट कर देना है तीन चैन लीन है और देखे जो एक चैन है एक चैन के उपर हमें एक डबल क्रोज से बना लेना है पिर दूसरी चैन के उपर इसे तरह से पूरे के अंदर हमें हरे चैन के ऊपर एक डबल क्रोश है बना लेना है के पूरा अम अमने के अब जहां पर हमने तीन चैन लिए माधे में चोने करेना है फिर यहां पर हमें तीन चैन लेनी हैं म boiler आपव में एक चैन छोड़ देनी थे ही अगली वाले चैन में एक डबल क्रोश से बना लेना है एक चेन छोड़कर दूस्तरी वाली सेन में डबल क्रोश्या बना लेना है यह फूरा राउंड में इसी तरह से कंप्लेट कर देना है एक सेन छोड़कर दूस्तरी वाली सेन में डबल क्रोश्या बना लेना है देखें इस तरह से इसे में कट नहीं करना है इस तरह से अंदर रख देना है देखें ये फूरा कंप्लेट हो गया है वुलन वेस्ट वुलन होते हैं टूकड़े होते हैं पॉम पॉम के या किसी भी वुलन के वेस्ट वुलन पड़ा होता है उमारे पास हमें इसमें यूज कर सकते हैं इस तरह से कि इसके जगह आप कोटन का भी यूज कर सकते हो इसके जगह आप कोटन का भी यूज कर सकते हो कम कम कर सकते हैं? देखे हमें पुरा बना लिया है अब हमें हर एक चैन में से एक थागा ले लेना है इस तरह से हर एक चैन में हमें एक थागा एक थागा लेकर चैन बना लेने है अब जितने चैन बड़ी बनाना सकते हो उतने बना सकते हो यह हमारा लटकन कंप्लेट हो गया है आप इससे लच्ची भी बोल सकते हो चेरी भी बोल सकते हो देखे इस तरह से दिखेगा बोल सकते हो